Hello students, you are most welcome at our channel PGRMS। अब हम स्टडी करने जा रहे हैं class 9 maths exercise 2.4 question 7, evaluate the following using suitable identity. Student, यहाँ आपको इन्हें क्यूब फाइंड करना है। क्यूब फाइंड करने के लिए आप 99 इंटू 99 इंटू 99 नहीं करेंगे, बल्कि अभी के जैसे सुइटेबल आइडेंटिटी यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे, सॉल्व करते हैं। पार्ट 1 है 99 का होल क्यूब। देखो स्टूडेंट, आप 99 को 100 माइनस 1 यूज कर सकते हो, इसका होल क्यूब। अब आपका फॉर्मूला अप्लाई होगा a minus b whole cube is equal a cube minus 3a square b plus 3ab square minus b cube। देखो a के प्लेस पर 100 है और b के प्लेस पर -1 है। अब आपने करना है a cube means 100 का cube minus 3a square means 100 का स्क्वायर और b means 1 plus 3a means 100 और b square means 1 का whole square minus b cube means 1 का होल क्यूब। अब देखो स्टूडेंट, आप 100 का क्यूब करेंगे, ये हो गया 1 के सामने 6 0 मीन्स 10 लाख माइनस, देखो ये 100 का स्क्वायर हो गया 10,000 इंटू 3, तो ये हो गया 30,000 प्लस, देखो ये 1 1 या 1 इंटू 100 100 हो गए इंटू 3, ये हो गया 300 माइनस 1। अब देखो स्टूडेंट, आप इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखो ये 4 0 तो सेम टू सेम यूज हुए, 1 2 3 4 इतना हो गया। अब आपके पास में है ये 0 के प्लेस पर 9 हो गया और ये भी 9 हो गया। देखो ये 4 0 तो सेम टू सेम हो गए, ये 0 के प्लेस पर 9 हो गया और ये 0 के प्लेस पर 9 हो गया। माइनस 30,000 माइनस 30,000 प्लस 300 माइनस 1। अब इन्हें सब्ट्रैक्ट करें तो देखो ये 4 0 तो सेम टू सेम हो गए, 1 2 3 4 और ये 9 माइनस 3 ये हो गया 6 और ये 9। अब ये देखो 300 माइनस 1 ये हो गया प्लस 299। अब इन्हें ऐड करें, देखो 299 इसमें 0 ऐड होंगे तो ये तो 299 ही होगा और ये सेम टू सेम। ओके, कुछ स्टूडेंट को यह ओरल एडिशन सब्ट्रैक्शन ठीक से समझ नहीं आते, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि इस नंबर से इसे सब्ट्रैक्ट कर लें प्रॉपर वे में जैसे करते हैं, ये आंसर आ गया। उसमें से 30,000 सब्ट्रैक्ट कर लें, ये आंसर आ गया। उसके बाद 300 से 1 सब्ट्रैक्ट कर लें, ये आ गया। इनको ऐड कर लें, ये फाइनल आंसर हो गया। That's okay. Now second part, it is 102 का होल क्यूब। देखो स्टूडेंट, आप 102 को 100 प्लस 2 नोट कर सकते हैं होल क्यूब। ये जो है a plus B का होल क्यूब हो गया। Is equal होता है a cube plus 3 a square b plus 3 a b square plus b cube. देखो a के प्लेस पर 100 है, whole cube plus 3 a के प्लेस पर 100 स्क्वायर, b के प्लेस पर 2 प्लस 3 a के प्लेस पर 100 b square means 2 का whole square plus b cube it means 2 का होल क्यूब। देखो ये 100 का क्यूब, ये 1 के सामने 6 0 हो जाएंगे और ये देखो 100 का स्क्वायर ये 10,000 हो गया, मीन्स 1 के सामने 4 0 और ये 2 3 या 6, इस तरह से ये हुआ 6 एंड 4 0 प्लस देखो ये 2 2 या 4 3 या 12, it means 1200 और ये 2 क्यूब मीन्स 2 2 या 4 2 या 8। अब इन्हें ऐड करें, देखो वंस के प्लेस पर 8 है, उसमें 0 ऐड करोगे तो 8 ही रहेगा। टेंस के प्लेस पर ये 0 ही है। अब 100 ये 2 है, 2 आ गया, 1000 1 और 10,000 ये 6 ही रहा और यह 10 same to same. That's okay. इस तरह से यह इजीली सॉल्व हो गया। कुछ स्टूडेंट की प्रॉब्लम यह रही होगी कि यह ओरल एडिशन समझ नहीं आया होगा, कोई बात नहीं, आप अपने वे से इस तरह से कर सकते हैं।
समझे ना? आप अपने वे से इसे सॉल्व करते रहें, ऐड कर लेंगे, फाइनल आंसर आपका यही होगा। That's okay. अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं। ये है 998, तो इसे आप 1000 माइनस 2 रिटर्न कर सकते हैं। 1000 माइनस 2 is equal 998 हो गया। इसका होल क्यूब। आपकी आइडेंटिटी बनती है a minus B का whole cube is equal a cube minus 3a square b plus 3a b square minus b cube. देखो a के प्लेस पर आपने 1000 करना है, होल क्यूब माइनस 3, a के प्लेस पर 1000 स्क्वायर और b के प्लेस पर 2 प्लस 3, a के प्लेस पर 1000 और b के प्लेस पर 2 स्क्वायर मीन्स 2 का square minus b cube, it means 2 का होल क्यूब। अब इन्हें सॉल्व करते हैं। देखो स्टूडेंट, आप 1000 का स्क्वायर करेंगे तो यह 1 के सामने 9 0 आएंगे। देखो 1 इसके आगे 9 0, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अब देखो ये 3 2 या 6 हो गया और ये 1000 का स्क्वायर करेंगे तो ये 0 3 के बजाय 6 हो जाएंगी। इस तरह से यह 6 के सामने 6 0 हो गई। 1 2 3 4 5 6। देखो ये 2 2 या 4, 3 या 12 और 3 0 ये 1 2 3 और ये 2 2 या 4 2 या 8। अब देखो आप इन्हें सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये 6 0 तो सेम टू सेम आएंगे। अब ये 1000 है, 1000 से आप 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यह हो गया 994। इसमें आप 12,000 ऐड करेंगे, 12,000, उसमें से 8 सब्ट्रैक्ट करेंगे, -8। अब देखो ये 3 0 सेम टू सेम, इन जीरो में ऐड होगा 12 और ये 0 4 9 9 सेम टू सेम। इससे आप 8 सब्ट्रैक्ट करेंगे, देखो ये 10 हो जाएगा, 10 माइनस 8 ये 2 हो गया, ये दोनों 9 9 हुए, 2 के प्लेस पर 1 हुआ, ये वाला 1, ये 0 4 9 and 9। That's okay. यदि आपको इस तरह से ओरल अंडरस्टैंडिंग में कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने तरीके से प्रॉपर वे में कर सकते हैं। ओके, आप अपने तरीके से कर लें।